नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash yadav। बात करेंगे आज LUNC की कि LUNC में साहब एक डॉलर कब तक पहुंचेगा। बिल्कुल बताते हैं साहब, जल्दी पहुंचने वाला है, हो सकता है बहुत से लोग करोड़पति बहुत जल्दी बन जाएंगे। और RBI GOVERNOR साहब ने साहब फिर से एक बार को cryptocurrency को टारगेट कर दिया। बोलना था आरबीआई के ऊपर, लेकिन बोल रहे हैं cryptocurrency के ऊपर। और आपको जो है जी ट्वेंटी के बारे में कुछ बताते हैं कि आखिर चल क्या रहा है। अब यहाँ सबसे पहले हम चलो RBI GOVERNOR साहब को ही लपेट लेते हैं, आखिर ये क्यों इतना पीछे पड़े हुए हैं। अब हुआ क्या था, अभी रिसेंटली देखिए इन्होंने एक रिपोर्ट रखी थी, फाइनेंशियली स्टेबिलिटी रिपोर्ट। अब देखिए इसमें क्या होता है कि आपको अपने देश के बारे में, अपने आरबीआई के बारे में, अपने फाइनेंशियल स्ट्रक्चर के बारे में आप क्या कर रहे हैं, क्या हो रहा है, उसके बारे में सारी चीज़ें आपको रखनी होती हैं। यहाँ साहब RBI GOVERNOR साहब क्या बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं एस एंड पी 500 के ऊपर और cryptocurrency के ऊपर। वो अपना जो डर है जितना वो सब का सब cryptocurrency पर थोप रहे हैं, यानी कि बाकी चीज़ें सब कुछ ठीक है, उनके लिए cryptocurrency ही सबसे खराब है। और भी समय समय पे मैं आपको बताता भी रहा हूँ। अब ये क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि भाई एक बहुत बड़ी रिपोर्ट है ये फाइनेंशियली स्टेबिलिटी रिपोर्ट, कोई छोटा मामला नहीं है। हाँ, उसमें आप इस तरीके से बोल रहे हो कि साहब cryptocurrency की वजह से अगला फाइनेंशियल क्राइसिस आएगा, वो पहले भी एक मंच से बोल चुके हैं और इस रिपोर्ट में भी वो वही चीज़ कह रहे हैं, और उसमें भी वही चीज़ें कह रहे हैं कि साहब ये मनी लॉन्ड्रिंग और वो ब्ला ब्ला जो हमेशा बोला है उन्होंने, वही चीज़ अभी भी दोहरा रहे हैं। अब यहाँ एक चीज़ सोचने वाली बात है, वो ये है कि आपका जो जी ट्वेंटी है उसके एजेंडे में एक नई चीज़ जोड़ दी गई है, और वो globally coordinate approach to unbacked crypto assets, यानी जहां जी ट्वेंटी में जो चीज ये होनी कि भाई ग्लोबली सारी चीजें भाई किस तरीके से इसको रेगुलेट करना है, क्या करना है, कैसे नियम बनाना है, कैसे टैक्सेशन में लाना है, उस चीज पर डिसाइड किया जा रहा है सब कुछ। और हमारे RBI GOVERNOR साहब बिल्कुल अपोजिट चल रहे हैं, यानी वो ये भी नहीं देख रहे कि सरकार किस कदम पर कहां पर आगे बढ़ रही है, सरकार के एजेंडे में क्या है। मुझे लगता है कि सर सरकार ने भी इनको साइड में उठा के रख दिया है, उन्होंने अपनी कोई भी चीज़ इनके सामने रखी ही नहीं है। यानी RBI GOVERNOR को यही नहीं पता लगता है कि शायद कि सरकार के एजेंडे में क्या क्या है, cryptocurrency को लेकर सरकार कर क्या रही है। मुझे लगता है कि शायद RBI GOVERNOR साहब इसको न तो उनको पता है और ना ही लगता है सरकार ने इन्हें कुछ बताया है, ऐसे ही लगता है। बताइए, वो तो कह रहे हैं कि भाई ग्लोबली भाई किस तरीके से इसको क्या किया जाए उसके बारे में डिसाइड करना है जी ट्वेंटी में, और RBI GOVERNOR साहब कुछ अलग ही अपना राग अलाप रहे हैं। तो ये था साहब कुछ इसलिए कि साहब वो कहते हैं हमेशा बैन की बात आती है कि क्या 2023 में बैन हो जाएगा। भाई साहब बैन की तो वो कहता है आप बिल्कुल निकाल दीजिए कि ऐसे कोई ख्यालात खाम खा के पालने वाले हैं कि बैन जैसी कोई कंडीशन आएगी। तो मैंने हमेशा से कहा कि RBI GOVERNOR साहब का कोई बयान अगर आता भी है तो इधर से सुनो और इधर निकाल दो, क्योंकि उनके बयान में तो मुझे लगता है सरकार भी शायद कोई इत्तेफाक नहीं रखती। क्योंकि आप एक चीज़ नोटिस कीजिए, सरकार का कोई भी नुमाइंदा RBI GOVERNOR साहब के कमेंट के बाद कोई उस पर कोई भी टीका टिप्पणी भी नहीं करना चाहता। तो आप उसी चीज़ से अंदाज़ा लगा लीजिए कि क्या उनको कोई सीरियसली लेता है। मुझे तो नहीं लगता कि सरकार में भी कोई सीरियसली लेता है। भाई उनके बयान के बाद किसी का भी कोई कितने छोटे वो तो टटपूंजिया जो नेता होते हैं उनका भी कोई कमेंट नहीं आता, यानी रीकमेंट तक नहीं करते। तो ये है सब RBI GOVERNOR साहब की हकीकत कि बोलना कुछ होता है और बोलते केवल cryptocurrency के बारे में नेगेटिव ही हैं। तो इधर से सुनो, इधर निकाल दो, 2023 अच्छा रहेगा, बैन जैसी कहीं कोई भी सिचुएशन आने वाली नहीं है। अब आते हैं LUNC पे। देखिए साहब, LUNC में मोस्टली मैं बहुत कम वीडियो बनाता हूं, अभी ऐसा कुछ इसमें है भी नहीं कि इस पर कोई और मैं वीडियो बनाया जाए। रोज लोग बना रहे हैं, आप देख सकते हैं रोज एक डॉलर दस डॉलर जा रहा है। लेकिन क्या संभव है अभी एक डॉलर पहुंच जाएगा इतनी आसानी से? बर्निंग ठीक है, प्रेशर डाल डाल के डाल डाल के बर्निंग की भी जा रही है, हो भी रही है बर्निंग। क्या जो बर्निंग हो रही है वो सफिशिएंट है? क्या वो इतनी बर्निंग है कि वो हमें एक डॉलर तक पहुंचा देगी? देखिए साहब, मेरे हिसाब से तो नहीं है वो इतनी सफिशिएंट। एक डॉलर पहुंचने के लिए मैं आपको छोटा सा एक कैलकुलेशन बताता हूं। अपनी टोटल सप्लाई है 6.8 ट्रिलियन के आसपास और सर्कुलेशन में है 5.97 ट्रिलियन। ये सर्कुलेशन में है, मैंने इसको बिलियन में कन्वर्ट कर दिया और लगभग ये पाँच हजार नौ सौ चौहत्तर बिलियन के आसपास हो गया। ठीक है, मैंने इसको ट्रिलियन को बिलियन में कन्वर्ट कर दिया। अब टोटल मार्केट कैप जो है अभी करंट में 893 मिलियन में है, बिलियन में भी नहीं, केवल मिलियन में है 893 मिलियन। ध्यान से सुनते जाइएगा। अब आते हैं हम टोटल मार्केट कैप कितना अभी पूरी cryptocurrency मार्केट का सात सौ तिरानवे बिलियन। ये भी अभी कहोगे ट्रिलियन में है, वो भी ट्रिलियन में नहीं है, वो भी बिलियन में है, LUNC का मिलियन में है। अब मैं अगर आपसे ये कहूं कि आप ठीक है जो बर्निंग कर रहे हैं उसमें से मैंने मान लिया 974 बिलियन बर्न कर दिया, मैंने एक राउंड फिगर में 5000 बिलियन सप्लाई इसकी मान ली कि साहब 5000 बिलियन रह गई है। वैसे अभी 974 बिलियन बर्न करना इतना आसान काम नहीं है कि आप 974 यूं ही हंसी हंसी में बर्न कर देंगे। आप shiba inu से देख लीजिए कितनी बिलियन में बर्निंग हो रही है, shiba inu से ज़्यादा तो इसमें बर्निंग हो नहीं रही, तो आप उसी से अंदाजा लगा लीजिए। तो वो मैं कहता मैंने तो फिर भी 974 बिलियन इसका बर्न कर दिया। अब हमारे पास राउंड फिगर में बचती है 5000 बिलियन की सप्लाई। मैंने ट्रिलियन को बिलियन में कन्वर्ट कर दिया है, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब 5000 बिलियन अगर हम सप्लाई मानते हैं LUNC की, ठीक है, तो भाई इसको 5 बिलियन का मार्केट कैप चाहिए, तब इसका प्राइस होगा zero point double zero one.
तब इसको जो है पांच बिलियन का मार्केट कैप चाहिए। तो बाकी तो छोड़ दीजिए, बाकी तो एक डॉलर बहुत दूर है। मैं केवल अभी zero point double zero one की बात कर रहा हूं। जब सप्लाई पांच हजार बिलियन की हो तब इसको मार्केट कैप चाहिए पांच बिलियन का। अभी इसके पास कितना मार्केट कैप है? आठ सौ तिरानवे मिलियन, एक बिलियन भी नहीं है। तो अब यहीं से आप एक अंदाजा लगाइए कि जिसके पास अभी एक बिलियन की मार्केट कैप नहीं है तो पांच बिलियन की मार्केट कैप कितनी जल्दी हो सकती है? क्या पॉसिबिलिटी है? मुझे तो नहीं लगता साहब इतनी जल्दी पॉसिबिलिटी है। क्यों? क्योंकि मैंने नौ सौ चौहत्तर बिलियन बर्न कर दिया है अपनी तरफ से। अब ये नौ सौ चौहत्तर बिलियन कब तक बर्न होगा? उसके बाद कहीं पांच हजार बिलियन सप्लाई होगी, तब जाके मैं पांच बिलियन की सप्लाई मार्केट कैप की बात कर रहा हूं। तो देखिए कोई भी प्राइस जब बढ़ता है तो मार्केट कैप देखनी पड़ती है। जब तक मार्केट कैप नहीं बढ़ेगा, आप कागजों में कर देना कि खत्म करते जाइए, क्या फर्क। लेकिन अगर आपको रियलिटी में चाहिए तो देखिए वो जीरो आपको खत्म करने पड़ेंगे और वो जीरो मार्केट कैप से ही खत्म होंगे। देखिए मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बताता हूं। मैंने एक लिख दिया, इसकी वैल्यू अभी कितनी है? एक ही है ना। मैंने इसके आगे एक जीरो लगा दिया, कितना हो गया? दस हो गया। मैंने इसके आगे एक और जीरो लगा दिया, कितना हो गया? सौ हो गया। किस अनुपात में बढ़ रहा है भाई? एक का सीधा दस गुना हुआ था जब दस हुआ था तब, अब सौ हो गया। उसके बाद कितना हो गया? अब एक हजार हो गया। अब कितना हो गया? दस हजार हो गया। अब कितना हो गया? लाख हो गया। तो भाई साहब जब एक के पीछे ये जब जीरो लगते जाते हैं तो उसी अनुपात में वो चीज बढ़ती जाती है। अब हमें जीरो क्लियर करने हैं तो भाई साहब इधर से जब आप घटाएंगे, मान लीजिए, मान लो हमने एक खत्म किया तो यहां से हमने एक लाख गए थे तो एक लाख परसेंट का उसको वो कहता उसी हिसाब से मार्केट कैप भी आपको बढ़ानी पड़ेगी। दो करोगे तब फिर आपको वो करनी पड़ेगी। यानी कि जैसे जैसे आप एक की तरफ को बढ़ते जाओगे उतनी ही समस्याएं आपके लिए खड़ी होती जाएंगी, उतना ही ज्यादा मार्केट कैप आपको चाहिए। स्टार्टिंग के जीरो क्लियर करना बहुत आसान होता है, उस टाइम जो है मार्केट कैप भी ज्यादा नहीं चाहिए होता है। स्टार्टिंग में बहुत जीरो आसानी, तभी आपने देखा होगा कोई भी प्रोजेक्ट आता है तीन चार जीरो फटाक से क्लियर हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। लेकिन उसके बाद जो तीन चार बचते हैं, मोस्टली देखिए बारह जीरो के आसपास आते हैं, तो तीन चार जीरो तो आपने देखा ही होगा कि आते ही कॉइन खत्म कर देता है। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे बहुत आसान होता है सब कुछ, ज्यादा मार्केट कैप भी नहीं चाहिए होता। लेकिन जैसे जैसे जीरो आगे वाले, यानी कि एक के पास वाले जब जीरो हमें खत्म करने होते हैं ना, उस टाइम पे सारी हालत खराब हो जाती है। क्यों? उस टाइम मार्केट कैप हमें ज्यादा चाहिए होता है अकॉर्डिंग टू सप्लाई। तो वो चीज नहीं लोग समझते, बस यार दो जीरो खत्म हो गए, तीन जीरो खत्म हो गए, वो कह देना आसान है, लेकिन उतना ही कॉइन के लिए मुश्किल होता है। तो वही मैंने कहा कि अगर हम पांच हजार बिलियन की सप्लाई मान लेते हैं और उस टाइम पे हमें पांच बिलियन की सप्लाई वो मार्केट कैप चाहिए, जो अभी आठ सौ तिरानवे मिलियन में ही है, केवल एक बिलियन में भी नहीं है। अब यहां पर मैं आपको एक चीज और कहना चाहूंगा, पांच बिलियन का मार्केट अभी कितने टोकनों के पास है?
पूरी cryptocurrency में बाईस हजार cryptocurrency है, उसमें केवल अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो ग्यारह टोकन ऐसे हैं जिनके पास पांच मिलियन मार्केट कैप है, पांच मिलियन, जिसमें bttc, इथेरियम, bnb ये सब शामिल हैं। तो टोटल ऊपर से ग्यारह ही टोकन ऐसे हैं जिनकी मार्केट कैप पांच बिलियन की है। तो आप उससे अंदाजा लगा लीजिए बाईस हजार में केवल पांच ही टोकन है, तो LUNC क्या संभव है कि अभी पांच बिलियन की मार्केट कैप अचीव कर पाए? साहब इतनी जल्दी नहीं होगा, कुछ भी इतनी जल्दी नहीं होने वाला। अब यहां पर आप देखिए टीआरएक्स और डॉट, ये दो टोकन ऐसे हैं जो बहुत पांच बिलियन के नजदीक हैं, तो इसलिए मैंने अभी उनको बाहर रखा है। इनमें अगर थोड़ा सा भी हो जाए तो ये पांच बिलियन हो जाएंगे, तो टोकन हो जाएंगे तेरह टोकन जिनकी सप्लाई और मार्केट कैप पांच बिलियन से ज्यादा होगी। वरना जब मैं वीडियो बना रहा हूं उस टाइम केवल ग्यारह ही टोकन हैं जिसमें bttc, इथेरियम, bnb सब शामिल है। तो आप उससे अंदाजा लगाइए कि LUNC में इतना संभव है कि पांच बिलियन की मार्केट कैप भी हो जाए। अब आते हैं हम अगले पड़ाव पे, जीरो पॉइंट जीरो वन अगर हम इसका प्राइस करते हैं LUNC का, तब हमें मार्केट कैप चाहिए कितना, पचास बिलियन का। अब अंदाजा लगा लीजिए पचास बिलियन हो सकता है क्या आप इतनी आसानी से? नहीं हो सकता। अब अगर हम रेट अगर LUNC का चाहते हैं कि जीरो पॉइंट वन डॉलर हो जाए, तब हमें सब पांच सौ बिलियन का मार्केट कैप चाहिए। इतना तो मेरे भाई bttc का भी बिलियन, अ, मार्केट कैप नहीं है, पांच सौ बिलियन इतना तो bttc का भी नहीं है। अगर इसका रेट हम जीरो पॉइंट जीरो वन करें तब तो पांच सौ बिलियन का मार्केट कैप तो bttc के पास नहीं तो LUNC के पास कहां से हो जाएगा। अब यहां डिपेंड करता है आप सप्लाई किस हिसाब से करते हैं। देखिए आगे फिर जाना बेकार है, क्यों आगे फिर अगर आपको एक डॉलर पे LUNC को ले जाना है तो पांच हजार बिलियन का मार्केट कैप चाहिए, जो संभव नहीं है, इंपॉसिबल काम है ये वाला तो अभी LUNC के लिए। अब लेकिन हम यहीं तक मानते हैं पांच बिलियन तक, कि अगर पांच बिलियन तक भी जाए मार्केट कैप तो इसका प्राइस zero point double zero one होगा। अब यहां समस्या है सारी की सारी बर्निंग की। देखिए साहब, जो ट्रांजैक्शन से या ऑन चेन या ऑफ चेन जो भी आपकी बर्निंग हो रही है या ट्रांजैक्शन फीस के जरिए जो बर्निंग हो रही है, देखिए साहब उससे एक प्रोसेस है, एक लिमिटेड है, उतनी ही बर्निंग हो पाएगी। आपको अगर मैक्सिमम बर्निंग करनी है तो देखिए कहीं ना कहीं से आपको जो है मैनुअल बर्निंग इसमें ऐड करनी ही पड़ेगी। मैनुअल बर्निंग से ही आपकी एक बहुत अच्छी संख्या में बर्निंग हो सकती है, वरना आप ये कहें कि जो बर्निंग अभी जो प्रोसेस से चल रहा है उससे कोई बहुत ज़्यादा बर्निंग हो जाएगी, वो नहीं होगी। और आप ये उम्मीद लगा के बैठे कि एक डॉलर बहुत जल्दी पहुंच जाएगा तो वो भी नहीं पहुंचेगा। हाँ देखिए, बुल रन में कोई सिनेरियो चेंज हो जाए, कोई बहुत अच्छी खासी बर्निंग हो जाए, वो एक अलग मैटर है, वरना जो एज यूजुअल अभी चल रहा है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। बुल रन के तो हिसाब बिल्कुल अलग होते हैं साहब, बुल रन का हम किसी से कोई कंपैरिजन नहीं कर सकते। बुल रन में क्या होगा वो बात की बात है, लेकिन ये जो सिनेरियो चल रहा है, जो रोज आपको एक डॉलर दिया जा रहा है, वो एक डॉलर पॉसिबल ही नहीं है, अभी संभव भी नहीं है किसी भी एंगल से। तो भाई मैंने आपको थोड़ी सी कैलकुलेशन के जरिए ही आपको चीज़ें समझा दी हैं, बाकी आप कितना समझेंगे वो तो आप ही जाने। और वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, बाकी फिर मिलते हैं।